लो दोस्तों आज मैं आपको अपने कुछ नए प्लांट दिखाऊंगी और उनकी नाम बताऊंगी और उसकी दाम भी बताऊंगी यह कोलियस का प्लांट यह मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने इसे लाया है और यह प्लांट करिक मुझे 70 रुपीस में मिला है जहां पर मैं रह यह पाल का डॉट पॉल का के बहुत सारे कलर से रहते हैं और यह वाइट कलर बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने ले लिया और यह बहुत दो कलर में है इसके और कुछ कलर भी आते हैं और यह बहुत खुबसुरत प्लांट है और इंडोर प्लांट है लेकिन ऐसी जगह में चल जाएगा यह जहां पर आप कोलियस को जैसे आप ग्रो करते हैं को उस तरीके से इनको ग्रो करेंगे तो एकदम कोलेश की तरह ही है वैसी इनको विजदम से ब्राइट लाइट चाहिए डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए और या फिजहां पे छनके दूप आती है पर तो बहुत अच्छे से इसके पत्ते में ऐसे इनके पत्तों में कलर आती है और इसके कटिंग से भी बहुत इजली ग्रोव होता है और यह है विंका का प्लांट और यह करेब यह भी 70 रूपीस में मिला है और यह दो प्लांट है दोनों अलग-अलग कलर के फ्लार्स है इसमें और यह है बर्बीना का प्लांट यह थोड़ा बुशी सा था और यहां भी एक अलग सी ब्रांच थी लेकिन मैं जब लेके आ रही थी तो यह तूट गया और अब मैं इन सब को रिपार्ट करूंगे और र अद Ol expert लगा अब एक बात का ध्यान रघान रखने। मेन हम बदोतर यह तूट हैम देखांब देखसके और शाइन रूदो को रिपार्ट कर लिया है और उनको अच्छी तरीके से लगा बदिया और आप एक बात Теперь करणी है है और आप जब भी आप मनार्चरी से पौधे लाते हैं तो पहले पौधों को दो तीन तीनों के लिए अपने घर पे ऐसी चोड़ दे रीपॉट ना करें जब तक वह अपने घर के माहल में सेट नहीं हो जाते हैं और जब वह दो तीन दिन गुजर जाते हैं उसके बाद इनको आप से रखने लेकिन जब हम रीपॉट करते हैं उसके बाद भी दो तीन दिनों तक उनको डायरेक्ट दूप ना लाएं यानि कि जब हम इनको रीपॉट करते हैं तो डायरेक्ट संलाइट में लेकर आके रख देते हैं कई बार होता है आमें पता नहीं रहता है कि रीपॉ अजर्णते प्लांट को लगा दिये हैं अब देख सकते हैं और यह दिए बहुत है यह चल और बहुत अच्छे से दो सीट्स तो इंशाला समों ग्रो हो गया है और यह तो मिक्चर का पैकेट रहता है मैंने उसमें किचन विष्ट खाट डाल डाल के रखा था उसमें मैंने थोड़ी सी एक लेयर मिट्टी की बनाई एक इंस्पिय उसमें सीट्स लगा दिया तो बहुत अच्छे से घ्रोट में है जब अच्छे से घ्रो करेगा तो मैं इसे दूसरे में सिप्ट कर दूँगी और यह हैं मेरा अप्राजीता का एक पौधा जो बहुत अच्छे से चल रहा है एक पौधा नहीं है करीब दो हैं और यहां मैंने कुछ शीट्स लगाए थे प्रूनिंग कर देती पत्ते थोड़े खराब हो गयते और यहां पर मैंने कुछ सीट्स लगाए हैं बहुत अच्छे से ग्रोथ में है मैं इसी इसी में छोड़ूंगी और इन पौदों को जब यह सीट्स अच्छे से ग्रोव हो जाएंगे और उसके बाद में इस बेल को इस चड़ाने की कोसिस करूंगी और आप देख सकते हैं यह भी मैंने दिखाया था नीमो का पौदा यह भी ग्रोथ में अच्छे से और इसमें भी एक बिंडी की मैंने यह बिंडी का सीट्स लगाया था यह भी बहुत अच्छे से चल रहा है तो फिर ठीक है दोस्तों मिलती इंचाला अपनी अगली वीडियो में